सरकार ने एक झटके में 7000 पेस्टिसाइड कंपनियों का रजिस्ट्रेशन रद्द कर दिया है। साथ में राज्य सरकारों को यह सुनिश्चित करने का निर्देश भी दिया है कि रजिस्ट्रेशन रद्द हो चुकी कंपनियों के प्रोडक्ट बाजार में ना बिक सकें। जिन पेस्टिसाइड कंपनियों के रजिस्ट्रेशन रद्द हुए हैं, वे पेस्टिसाइड नियमों के मामलों में KYC नियमों को पूरा नहीं कर पाई थीं और आरोप है कि वे नकली पेस्टिसाइड बाजार में बेच रही थीं। सिर्फ 2584 पेस्टिसाइड कंपनियां ही KYC नियम पूरे कर पाईं। सोचिए, 2000 2500 कर पाई और 7000 नहीं कर पाई, यानी एक तिहाई कंपनियां मान लीजिए कि 25% कंपनियां ही ऐसा कर पाई। सर, क्या पूरा मामला है और किस तरीके का फ्रॉड पाया गया?
भारत में pesticides की बिक्री को लेकर सरकार के भीतर तमाम तरीके की चिंताएँ दिख रही हैं। दो तरीके की चिंताएँ, एक तो ये कि नकली pesticides बेचे, बेचे जा रहे हैं और दूसरा pesticides का या कीटनाशकों का दुरुपयोग हो रहा है, अति उपयोग हो रहा है। क्योंकि पेस्टिसाइड कंपनियों को कई सारे नियम तय करने पड़ते हैं, सही ढंग से उन्हें अपनी पहचान करानी होती है, किस ग्राहक ने खरीदा उसके बारे में भी जानकारी लेनी होती है और ये जानकारी सुनिश्चित नहीं हो पा रही, इसलिए इसका खतरा यह है कि अवैध रूप से बहुत सारे कीटनाशक बाजार में बेचे जा रहे हैं। ध्यान रखना जरूरी है कि कीटनाशकों की, खासतौर से फसलों के कीटनाशकों की खरीद खरीद और बिक्री आमतौर पर ग्रामीण इलाकों में होती है, जहां उनको उपभोग करने करने वाले या उनको बेचने वाले लोग इन नियमों से इतना से इतने ज़्यादा परिचित नहीं होते हैं। और ये बहुत बड़ी संख्या है कि सात हज़ार कंपनियां कंपनियों को को इस मामले में KYC नियमों का पालन न करते हुए पाया गया है। इसका मतलब है कि वो गलत ढंग से, अवैध रूप से या ज़्यादा अधिक मात्रा में पेस्टिसाइड बेच रही थी। और ये माना गया, भारत में करीब करीब 946 पेस्टिसाइड फार्मूलेशंस का इस्तेमाल होता है और जिसमें तीन सौ उनतालीस इंसेक्टिसाइड्स हैं। भारत में एक pesticides का का इंसेक्टिसाइड एक्ट है, जिस एक्ट के तहत कंपनियों के लिए नियम तय किए गए हैं।